अरे यार फाइनली एक रोकिट बूस्टर मोडल बना ही लिया जब रोकिट बूस्टर चलता है तो इतना ज़ादा टेंपरेचर होने के बाद भी वो मेल्ट होने से कैसे बच जाता है एक सिंपल फंडा है पहले लिक्वीड हाइड़ोजन और उक्सीजन को बूस्टर के चारो और पाइपलाइन में गुमाये जाता है और फिर बर्निंग चैंबर में भेजा जाता है क्योंकि लिक्वीड हाइड़ोजन का टेंपरेचर माइनस 250 डिगरी से भी ज्यादा ठंडा होता है जिससे कि बूस्टर लिक्वीड हाइड़ोजन से ठंडा होता है और उसी को बर्निंग चैंबर में जला कर उड़ जाता है अगर तुम्हें समझ में आयो तो कमेंट में बताना